Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal और हम कर रहे हैं daily news analysis. So good morning all of you. तो स्टार्ट करते हैं आज का Daily News Analysis. आज हमने क्या क्या करना है, एक तो डेथ पेनल्टी के ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया है, इसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे और इसके अंदर हम क्या कुछ ऐड कर सकते हैं टू अवॉइड डेथ पेनल्टीज, उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट कुछ बातें कह रहा है। उसके बाद हमारा Taiwan और USA के बीच में जो एक इशू चल रहा है जिसमें कि जो बाइडन से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हम Taiwan की हेल्प करेंगे, लेकिन व्हाइट हाउस ने इस स्टेटमेंट को नकार दिया, उसको चर्चा करेंगे क्योंकि USA की इस तरह की स्टेटमेंट से जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो क्रिएट हो जाता है। उसके बाद हमारा बहुत इंपॉर्टेंट जी एस टू का आर्टिकल बनता है, law against workplace harassment poorly implemented. तो जो आपका विशाखा गाइडलाइंस आई थी जिसमें sexual harassment at work place को केटर किया गया था, उसके रिगार्डिंग हमने लॉ भी बना दिया था, उस लॉ को जानने की कोशिश करेंगे और स्टिल उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रही है उसके बारे में आर्टिकल है, तो वे फॉरवर्ड हमें देखने की कोशिश करना है कि इसमें क्या वे फॉरवर्ड हो सकता है। उसके बाद आ जाता है आपका Taliban का इशू। तो Taliban के कुछ प्रिजनर्स जो हैं वो एक्सचेंज हुए हैं, तो Taliban ने अमेरिकन जो प्रिजनर्स हैं उनको स्वैप किया है अपने प्रिजनर्स के साथ, उसके बारे में जानेंगे क्या ये सही है क्या ये गलत है। और उसके बाद लास्ट में एक प्रैक्टिस MCQ मैं आपको कराऊंगा जो कि UPSC में भी आया हुआ है। So let's start. सबसे पहले बात करते हैं डेथ पेनल्टी की। तो सुप्रीम कोर्ट के पास एक मैटर गया जिसको कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच यानी कि पांच जजों के बेंचेस को फॉरवर्ड कर दिया गया है। हम ऑलरेडी पिछले दिनों में कर चुके हैं, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशनड है कि नहीं, और अगर मेंशनड है नहीं है या है तो फिर वो कहाँ पे मेंशनड है, कौन से आर्टिकल्स में मेंशनड है, राइट। तो जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन ऑफ लॉ ये है कि जो डेथ पेनल्टी है जो आपको दी जाती है रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में, रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस की डॉक्ट्रिन है, रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में, तो उन केसेस के अंदर आपको मीनिंगफुल, रियल और इफेक्टिव हियरिंग कैसे देनी है एक्यूज्ड को, ताकि अगर कोई मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस हैं तो वो ट्रायल कोर्ट में दे सके और ट्रायल कोर्ट में दे सके, और साथ ही साथ अगर वो कम्यूट होकर लाइफ सेंटेंस बन सकता है तो वो हो सके। तो तीन जजेस का बेंच जो है उसको देख रहा था, जिसके अंदर ये बात हो रही थी कि जो डेथ पेनल्टी है वो बहुत एक्सट्रीम केस की पेनल्टी है और लाइफ हमारा बहुत ही वैल्यूएबल राइट लाइफ है <clears throat> राइट है जो राइट राइट टू लाइफ के अंदर आर्टिकल 21 के अंदर भी एनश्राइंड है। तो इसको देने से पहले हमें कुछ और अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो देनी चाहिए। तो इसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ने भी कहा कि नॉर्मली जो लोअर कोर्ट्स होती हैं, ट्रायल कोर्ट्स होती हैं, वो सेम डे पे सेंटेंस जो है वो दे देती हैं, लेकिन अगर उनको लगता है कि ये जो पर्सन है ये rarest of the rare doctrine के अंदर फॉल करता है, लेकिन अगर इसके अंदर हम थोड़ा सा टाइम और लगाएं, यानी कि एक जो डेट है वो मिल जाए, तो जो डिफेंस का वकील है वो कुछ मिटिगेटिंग फैक्टर्स ढूंढ सकता है जिससे कि उसकी जो डेथ पेनल्टी है वो रिड्यूस हो जाए या वो कैंसिल हो जाए।
तो ये जो मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस हैं ये इतना टाइम उनको मिलना चाहिए जो कि मीनिंगफुल हो, रियल हो और इफेक्टिव हो, ताकि वो मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस ट्रायल कोर्ट को बताए जा सकें, प्रूव किए जा सकें और वो फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस के टाइम पे या फिर एविडेंसेस के बाद भी अलाउड होने चाहिए। तो नॉर्मली क्या होता है, जब आपके फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस होते हैं, उसके बाद बयान होते हैं, एविडेंसेस होते हैं, उसके बाद फैसला सुनाया जाता है। तो अगर कोई मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस आपके फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस हो चुके हैं या फिर एविडेंसेस जो हैं वो कंक्लूड हो चुके हैं, तो उसके बाद भी मौका देना चाहिए कि वो फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस कर के बाद भी और कंक्लूजन ऑफ एविडेंसेस के बाद भी वो मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस बताए जाएं। और अगर पर्सन को लगता है, अगर कोर्ट को लगता है कि ये मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस डेथ सेंटेंस को कम कर देंगे इनटू लाइफ इम्प्रिजनमेंट या कुछ और, तो वो चीज़ की जा सके। तो बेसिकली आप कह सकते हो और लीनियंट व्यू लेने की कोशिश की जा रही है। ये मुद्दा क्यों उठता है बार बार? ये इसलिए उठता है क्योंकि कैपिटल पनिशमेंट के अगेंस्ट बहुत सारे कंट्रीज़ हैं और बहुत सारे कंट्रीज़ ने कन्वेंशंस भी बनाई हुई हैं इंटरनेशनल की हमें डेथ पेनल्टी नहीं देनी या हमें कैपिटल पनिशमेंट्स नहीं देनी। लेकिन इंडिया ने हमेशा कहा है कि कैपिटल पनिशमेंट हम बंद नहीं कर सकते हैं एज ऑफ now, जो हमारे कंट्री के हालात हैं, तो इसीलिए हम इसको मॉडिफाई कर कर सकते हैं जो हमने ऑलरेडी किया हुआ है, और हम हर केस में जहाँ पे डेथ पेनल्टी दी जा सकती है नहीं देते हैं। Rather we follow the rarest of the rare doctrine that has been laid down by the Supreme Court, तो हम उसके थ्रू देते हैं। अब इसको और ज़्यादा आप कह सकते हो लिक्विडेट करने की कोशिश जो है वो की जा रही है। Moving on to the next slide. Next हमारा आ जाता है जो बाइडन ने एक स्टेटमेंट दी है जिसको काफ़ी सारी इंटरनेशनल मीडिया ने भी कवर किया है, और उन्होंने ये कहा है कि अगर Taiwan के ऊपर किसी भी तरह का अटैक किया जाता है चाइना के द्वारा तो हम यूएसए की आर्मी को भेज के Taiwan को हर कॉस्ट पे जो है वो बचाएंगे। हालांकि प्रॉब्लम ये आई कि जैसे ही उनका इंटरव्यू जो है वो ख़त्म हुआ, उसी टाइम पे वाइट हाउस ने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दे दी कि ये जो स्टेटमेंट है ये जो बाइडन की अपनी पर्सनल स्टेटमेंट है, पर्सनल इनका फेथ है, ये ये यूएसए की ऑफिशियल पॉलिसी नहीं है। अब ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इससे अगेन ट्रस्ट डेफिसिट जो है विद रिस्पेक्ट टू यूएसए वो क्रिएट हो जाता है। अभी यूक्रेन वॉर में भी हमने देखा था कि यूक्रेन बहुत ज़्यादा देर तक वेट करता रहा कि यूएसए आएगा, यूएसए आएगा, यूएसए आएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो जो यूएसए के अलाइज हैं कहीं ना कहीं उन्हें ये लगने लग जाता है कि यूएसए सिर्फ अपने इंटरेस्ट को देखता है, चाहे वो फाइनेंशियल इंटरेस्ट हो, ट्रेड इंटरेस्ट हो, डिफेंस इंटरेस्ट हो, और हमारा सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल करता है। तो एक जो ट्रस्ट डेफिसिट है विद रिस्पेक्ट टू यूएसए वो क्रिएट होने लग जाता है बार बार हर देश के साथ।
अब चाइना ने तो ऑफिशियली बोल दिया है कि China will not rule out the use of force अगर Taiwan ने अपने आप को फॉर्मली इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किया। तो अगर वन चाइना पॉलिसी जो है वो कहती है कि जो मेनलैंड चाइना है वो ओनली चाइना है, Taiwan कोई सेपरेट नेशन नहीं है। तो इसीलिए अगर Taiwan अपने आप को ऑफिशियली डिक्लेयर करता है, कोई फॉर्मल इंडिपेंडेंस डिक्लेयर करता है, तो वो जो है अटैक कर सकते हैं Taiwan के ऊपर और फोर्स यूज़ भी कर सकते हैं। और यूएसए अगेन इसकी चीज़ के खिलाफ है। बेसिकली यूएसए चाहता है Taiwan की सेपरेट आइडेंटिटी बनी रहे। लेकिन अभी हमने एससीओ समिट में देखा था कि जो रशिया है, रशिया ने सपोर्ट किया है चाइना के वन चाइना पॉलिसी को, उन्होंने कहा है कि Taiwan को हम सेपरेट नेशन नहीं मानते। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक कॉन्फ्लिक्ट जो है यहाँ पे बनता हुआ हमें दिख रहा है। और चाइना ने रिसेंटली जो है मिसाइल ड्रिल्स भी की थी Taiwan के आसपास, तो जो कि एक किस्म से आप कह सकते हो कि डराने की कहीं ना कहीं ये बात है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं तो इस तरह की जो डिक्लेरेशन है फ्रॉम जो बाइडन, ये सेकेंड टाइम आ रही है। इन्होंने पहले भी कहा था कि अगर Taiwan चाहता है अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करना चाइना से, तो उसमें यूएसए को कोई भी दिक्कत नहीं है, रादर यूएसए Taiwan को डिफेंड करेगा अगर Taiwan के ऊपर अटैक हो जाता है चाइना के थ्रू। लेकिन अगेन इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है कि जो बाइडन कुछ और बोलते हैं और वाइट हाउस कुछ और बोलता है कि अब हमारी ऑफिशियल पॉलिसी नहीं है, ये इनका पर्सनल व्यू पॉइंट है, एंड इसके कारण से जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो इंक्रीज़ हो जाता है। अब जो इंटरनेशनल टर्न ऑफ इवेंट्स हैं उसके अंदर ही बहुत इंपॉर्टेंट साल होने वाला है, क्योंकि चाइना Taiwan वाली बात हो गई, उसके बाद अगेन जो यूक्रेन वाली बात होगी, उससे जो यूएसए की डोमिनेंस है specially as a trusty ally वो कहीं ना कहीं शेक हो रही है और रशिया शायद इस गैप को फिलअप करने की कोशिश करेगा। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया का स्टैंड भी यहाँ पे जो है क्लियर होना चाहिए, लेकिन इंडिया को सबसे बना के चलना है क्योंकि हम बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग कोई वर्ल्ड पावर तो है नहीं जितना रशिया है या चाइना है या एज ऑफ now USA तो है ही है। तो इसीलिए हमें सबके साथ बना के चलना है, हमें चाइना के साथ भी ट्रेड करना है, हमें यूएसए के साथ भी करना है और हमें रशिया के साथ भी करना है। तो इसीलिए हम अपना डिप्लोमेटिक स्टैंड जो है वो लेकर चलते हैं। तो इंडिया जहां एक तरफ 2010 की पॉलिसी के अनुसार वन चाइना पॉलिसी को, 2010 की हमारी पॉलिसी थी कि हम भी वन चाइना पॉलिसी को मानेंगे, तो हम मानते हैं, लेकिन हमने डिप्लोमेटिक रिलेशंस अनऑफिशियली जो हैं वो Taiwan के साथ बनाए हुए हैं, चाहे वो ट्रेड डॉक्यूमेंट्स हों, ट्रेड के हों या अदरवाइज़ हों। तो ये जो इशू है कहीं ना कहीं इंडिया के लिए भी बड़ा इशू बन सकता है जब तक इस पर कोई क्लियर कट चीज़ नहीं आती है। So this was all for this topic. Moving on to the next topic, very important G S two के हिसाब से, वो है harassment of women at work place. तो जैसा मैंने आपको बताया, ये विशाखा versus state of Rajasthan के केस में 1997 के अंदर गाइडलाइंस दी थी सुप्रीम कोर्ट ने, जिसके ऊपर protection of women against sexual harassment act 2013 में बनाया गया था, जिसको हम शॉर्ट में sexual harassment at work place या फिर सेक्सुअल हरासमेंट एक्ट भी बोलते हैं। इसके अंदर बेसिकली ये बताया गया था कि sexual harassment at work place में क्या कुछ कवर होगा, कि अगर आपके कोई वुमेन है जो काम कर रही है किसी ऑफिस में और कुछ भी इस तरह की टचिंग होती है, ये होता है वो होता है, वो सारी की सारी चीज़ें सेक्सुअल हरासमेंट के अंदर जाएंगी। एंड सेकेंडली वहाँ पे रिड्रेसल ऑफ कंप्लेंट कैसे होगा, तो कंप्लेंट के लिए जैसे she box हमने देखा था पहले Current Affairs में, तो she box जैसे जो है बॉक्सेस बना बनाए जा सकते हैं, कंप्लेंट का एक प्रॉपर सिस्टम होगा और एम्प्लॉयर जो है उसको एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी बनाई जा, बनानी पड़ेगी जहाँ पे भी दस से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं, जिनके अंदर जो है सिविल कोर्ट्स की पावर होंगी एविडेंसेस लेने की, और साथ ही साथ वो इंक्वायरी को जो है उसके बाद कंडक्ट कर सकते हैं। अगर कोई भी एम्प्लॉयर जो है इस एक्ट की पालना नहीं करता है तो उसके ऊपर जो है पनिशमेंट करी जा सकती है, उसको फाइन्स जो हैं वो लगाए जा सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी ऐसा बिजनेस है जिसमें दस से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हैं तो आपको इसकी कंप्लायंस करना जो है वो मैंडेटरी हो जाता है। और यहाँ तक कि आपका अदरवाइज लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन ऑफ बिजनेस जो है उसको भी कैंसिल करने की पावर स्टेट गवर्नमेंट्स के पास रखी जाती है। इसी के साथ साथ जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनको हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर बनाना है जो कि लोकल कंप्लेंट्स कमेटी को हेड करेगा। तो लोकल कंप्लेंट्स कमेटी के अंदर जो भी वुमेन हैं जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रही हैं, घरों में काम कर रही हैं, वो या कोई और स्मॉल इस्टेब्लिशमेंट्स हैं वहाँ पर काम कर रही हैं, तो वो सारी की सारी वुमेन जो है कवर हो जाएंगी एंड वो यहाँ पे आके अपनी कंप्लेंट्स जो हैं वो डाल सकती हैं। लेकिन अब यहाँ पे जो दिल्ली का वुमेन कमीशन है उसने ये कहा है कि यहाँ पे जो हमारे पास अफेयर्स आ रहे हैं तो ये बहुत ही सॉरी स्टेट ऑफ अफेयर्स को दिखाते हैं, क्योंकि हमारे पास जितने भी कंप्लेंट्स आ रही हैं उनमें कोई भी खास एक्शन नहीं लिया गया है। इसके अलावा जो एलसीसी हमने बताया था, लोकल कमेटी कंप्लेंट्स कमेटी, जो कि हर डिस्ट्रिक्ट में बनाई जाएगी, उसके अंदर भी कोई भी प्रोग्रेस हमें अच्छे से देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा अवेयरनेस कैंपेन्स की बहुत कमी है, तो there is a lack of awareness. जब लड़कियों को, औरतों को अपने अधिकारों का ही नहीं पता है तो क्या होगा, तो इसीलिए अवेयरनेस प्रोग्राम्स के ऊपर थ्रू रेडियो, टेलीविज़न या वर्ड ऑफ माउथ अवेयरनेस भी फैलाने की ज़रूरत है कि उनके राइट्स क्या हैं, और जो विशाखा गाइडलाइंस हैं इनको जो है पब्लिश करके जो लोकल कमिटीज़ हैं, एल सी सीज़, उनको जो है फंक्शन करना चाहिए और लोकल कंप्लेंट्स कमेटी को अपने दफ्तरों के अंदर नोटिस बोर्ड पे ये सारी चीज़ें लिखनी चाहिए कि क्या गाइडलाइंस है क्या नहीं, ताकि एक सुपीरियर सपोर्टिव एक्शन जो है वो लिया जा सके और जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको एड्रेस किया जा सके। So this was all about Vishakha guidelines.
उसके बाद नेक्स्ट हमारा आर्टिकल आ जाता है विद रिस्पेक्ट टू Taliban. तो Taliban ने एक prisoner swap agreement successfully USA के साथ किया है। तो यूएसए के एक नेवी पर्सन थे मार्क फ्रेंचिस, जिन जो कि बेसिकली Taliban ने आप कह सकते हो पकड़ लिया था एंड ये हॉस्टेज हो गए थे 2020 में, और इनको अब प्रिजनर स्वैप किया गया है इनके बदले। ये एक बेसिकली Taliban के अलाय थे जो कि हीरोइन की स्मगलिंग में यूएसए की जेल में सत्रह सालों से रह रहे थे। तो ये जो नेगोशिएशंस हैं काफ़ी ज़्यादा बाद में आई हैं एंड Taliban इसको अपनी एक बहुत ही बड़ी जीत मान रहा है और इनको बहुत ही ज़्यादा welcome किया गया काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे, और इनको एक हीरो की तरह जो ट्रीटमेंट है वो मिल रहा है अफ़गानिस्तान के अंदर। तो अब इससे हमें एक चीज़ जो समझनी है वो है आपका रिपैट्रिएशन प्रिजनर्स एक्ट, जिसको भारत सरकार ने 2003 के अंदर बनाया था, जो कि बेसिकली फैसिलिटेट करेगा कि प्रिजनर्स को हम एक्सचेंज कर सकें। तो इस एक्ट के बारे में जानते हैं। तो this act enables in two parts basically. First part में इनेबल करता है ट्रांसफ़र ऑफ फॉरेन प्रिजनर्स जो कि इंडियन प्रिजनर्स के प्रिजन्स के अंदर बंद हैं, एंड सेकंड पार्ट में बात करता है इंडियन प्रिजनर्स की जो फॉरेन कोर्ट्स में बंद हैं। मतलब कि सेम स्वैपिंग, अगर इंडिया का पर्सन बाहर बंद है और अगर कोई बाहर का बंदा इंडिया में बंद है, तो ये आ गया आपका अब्रॉड, ये हो गया आपका इंडिया, राइट। तो ये दोनों ही पार्ट्स को 2003 का जो हमारा एक्ट है ये एलिजिबल करता है। इसके अंदर अगर हम कंडीशंस की बात करें तो विलिंग होना चाहिए कि वो रिपैट्रिएट होने के लिए तैयार है, कोई पेंडिंग अपील्स ना हो, मिलिट्री लॉ के अंदर ये फॉल ना करता हो, डेथ सेंटेंस की पनिशमेंट ना हो, and so on and so forth. तो वो सारी की सारी चीज़ें इसमें जो हैं वो बताई गई हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो है हमारी, वो कहते हैं कि अभी भी हमारे 78 कंट्रीज़ के अंदर अराउंड अराउंड 8000 के करीब जो लोग हैं, 8000 के करीब जो लोग हैं वो फंसे हुए हैं। तो हमारे कंट्री जैसे कि आपका सऊदी अरेबिया, यूएई, कुवैत, जहाँ पे लोग काम करने जाते हैं, इसके अलावा यूएसए, कनाडा, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, तो इन कंट्रीज़ के अंदर हम देखें तो इंडियन प्रिजनर्स जो हैं वो अभी भी फंसे हुए हैं। तो इसीलिए उनकी फैसिलिटेशन के लिए हमने इस कानून को जो है वो बनाया था। तो बेसिकली आप देख रहे हो कि काबुल किस तरह से कर रहा है, एक किस्म से एक पर्सन को हॉस्टेज लेके स्वैपिंग कर रहा है, लेकिन हम उसी चीज़ को लीगल फ्रेमवर्क के अंदर कर रहे हैं। अगर हम बात सक्सेस रेट की, तो सक्सेस रेट अभी इसका काफ़ी कम रहा गया है। As per the data given by the ministry of external affairs, सिर्फ नौ ही लोग इन आठ हज़ार में से सक्सेसफुली रिपैट्रिएट आज तक हो पाए हैं। लेकिन अगेन इसका फ़ायदा इंडिया को है, जैसे जैसे डिप्लोमेसी और म्यूचुअल एग्रीमेंट्स जो हैं वो आगे बढ़ेंगे। तो इंडिया को एक तो फॉरेन के प्रिजनर्स जो हैं उनको फालतू में अपनी जेलों में नहीं रखना पड़ेगा, एंड सेकेंडली हमें अपने वाले प्रिजनर्स भी वापस मिल जाएंगे। तो दोनों ही तरीके से देखा जाए तो ये एक अच्छी चीज़ है। प्लस आपकी जो इंटरनेशनल कमिटीज़ हैं वो भी कहती हैं कि इस तरह के एग्रीमेंट्स जो हैं वो हमें करने चाहिए। फॉर एग्जांपल जो international convention on civil and political rights है वो भी कहते हैं कि there should be a right to return to one's home country. अगर कोई प्रिजनर भी है तो उसके पास भी एक राइट होना चाहिए कि वो अपने होम कंट्री में वापस आ सके। सिमिलरली जो यूनाइटेड नेशंस का मॉडल एग्रीमेंट है on transfer of foreign prisoners, इसके अलावा वियना कन्वेंशन है जो काउंसलर रिलेशंस की बात करती है, वो भी कहता है कि किस तरह से काउंसलर एक्सेस मिलना चाहिए फॉरेन कंट्री के अंदर ट्रायल हो रहा हो। जैसे कि कुलभूषण यादव वाले केस के अंदर हम कह रहे थे कि हमें काउंसल एक्सेस नहीं दिया गया तो हमें काउंसल एक्सेस दिलवाना है, एंड सो ऑन। एंड इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पी ओ डब्ल्यूज़ का भी आता है, प्रिजनर्स ऑफ वॉर। जैसे बांग्लादेश में 1971 में हमने बहुत सारे पी ओ डब्ल्यूज़ जो थे वो पाकिस्तान के पकड़े थे। तो जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर है उनके साथ नॉर्मली देखा गया है कि पोस्ट वॉर बहुत ही ज़्यादा इनह्यूमेन बिहेव जो है वो किया जाता है, तो इसलिए उनके भी कहीं ना कहीं ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे राइट्स को प्रोटेक्ट करते हुए यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन 2004 की जो थी उन्होंने कहा था कि उसको भी जो है राइट होना चाहिए कि वो अपने होम कंट्री में वापस जाएं। So this was it for this topic. अब लास्ट में हम करेंगे एक प्रीवियस ईयर का एमसीक्यू, बड़ा ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, इसका आंसर भी जानेंगे जो कि आपको एग्जाम्स के अंदर रिपीट कर सकता है, प्लस आपका जो रिवीजन है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंड अगर आपको ये मेथड अच्छा लगेगा तो हम एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डेली कर लिया करेंगे किसी भी रिलेटेड टॉपिक से, राइट। तो आपको इन कंट्रीज़ के नाम दिए हैं, Australia, Canada, China, India, Japan and USA। आपको ये बताना है कि जो एफटीपी यानी कि फ्री ट्रेड पार्टनर्स हैं एशियन कंट्रीज़ के, वो कौन से कौन से हैं। तो I will be giving you ten seconds. So again जिन लोगों ने आंसर लिखा कमेंट सेक्शन में आप चेक कर सकते हैं। तो answer is C, one three four and five. So Australia है, चाइना है, इंडिया है और जापान है। तो इसके अंदर कौन से कौन से नहीं है? कनाडा नहीं है और यूएसए नहीं है। अगर हम बात करते हैं एशियन की, तो एशियन के अंदर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स जो हैं वो छः कंट्रीज़ के साथ हैं जो कि इनके पार्टनर्स हैं, जो कि चाइना हो गया, कोरिया हो गया, जापान हो गया, इंडिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया और न्यूजीलैंड हो गया। तो इसका मतलब इनमें कौन से कौन से ऐसे ऑप्शन थे जो कनाडा और यूएसए की जगह आने चाहिए थे? एक तो आना चाहिए था न्यूजीलैंड और एक आना चाहिए था Korea. So this was the correct answer, answer number C. और आपको ये भी पता चल गया कि एशियन के अंदर एफटीए तीन छः कंट्रीज़ के साथ हैं, उनके नाम भी आपको यहाँ पे पता चल गए हैं। So this was it for today's daily news analysis and the previous year question paper. आपको ये नया क्वेश्चन वाला इनिशिएटिव कैसा लगा वो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, सो that अगर आप कहेंगे तो daily we can do one और two MCQs related to the DNA that we are already doing.
So this was it for today's daily news analysis. तो आज का हमारा Daily News Analysis कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। एंड साथ ही अगर आप UPSC की अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो UPSC का जनरल स्टडीज़ का सब्सक्रिप्शन ज़रूर लीजिए। इसके अंदर आपको प्लस, आइकॉनिक और लाइट तीनों तरह के कोर्सेज मिल जाते हैं। प्लस के अंदर आपका फुल कोर्स रहता है, आइकॉनिक के अंदर आपको फुल कोर्स प्लस एक live one on one mentorship मिल जाती है, जो कि आपकी स्ट्रैटेजी बिल्डिंग में कोई भी डाउट सेशन है, कोई भी गाइडेंस चाहिए एग्जाम रिलेटेड किसी भी टाइम पे, आप उनको कॉन्टैक्ट करके हासिल कर सकते हैं। एंड लास्टली अगर आप ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुके हैं लेकिन आपको किसी भी रीज़न से सक्सेस नहीं मिल रहा है, then you can opt for a light course. इसके अंदर आपको जो टेस्ट सीरीज़ हैं, रिवीजन क्लासेस हैं, उसका एक्सेस जो है वो मिल जाता है। एंड अगर आप जो भी कोर्स लेते हैं उसका स्क्रीनशॉट ज़रूर भेजिएगा, so that you can connect with me also. जो भी कोर्स आप चूज़ करते हैं उसके अंदर पूरे पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। आप यूज़ करिए मेरा कोड ANI7, ये मेरा रेफरल कोड है, इसको आप यहाँ पे डालेंगे तो प्राइसेस जो है 10% से डिस्काउंट हो जाएंगे किसी भी कोर्स में, किसी भी ड्यूरेशन के कोर्स में, चाहे आप एक साल का लें, दो साल का लें, एक साल छः महीने का लें, या फिर आप प्लस लें, आइकॉनिक लें, लाइट लें, सभी में आपको ये बेनिफिट जो है वो मिलेगा। एंड उसके बाद आपको करना क्या है, इसका स्क्रीनशॉट मुझे टेलीग्राम पे भेजना है। Once you send me on Telegram I will add you to my group. And उसके बाद आपको कोई भी डाउट्स हों, कोई भी गाइडेंस चाहिए हो विद रिस्पेक्ट टू अनअकैडमी, या कोई भी और हेल्प चाहिए हो विद रिस्पेक्ट टू रिसोर्सेज या अनअकैडमी से रिलेटेड, या कोई आपको नोट्स चाहिए, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको हेल्प कर पाऊँगा। So this was it for today's video. I hope you like this video और आपको कुछ जानने को मिला होगा। So thanks for watching, have a nice day.